हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to upload Telegram files in Google Drive automatically. तो आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे हम Telegram और Google Drive को कनेक्ट कर सकते हैं कि जैसे Telegram पे कोई नई फाइल आपको रिसीव होगी तो ऑटोमेटिकली वो सेम फाइल जाके अपलोड हो जाएगी आपकी Google Drive पे। जी हाँ, और ये पूरी प्रोसेस आप भी automate कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Telegram और Google Drive के बीच में एक कनेक्शन, एक इंटीग्रेशन बना के। इस पे आपका ट्रिगर होगा कोई नया वेबहुक रिस्पॉन्स रिसीव होना Telegram से, और आपका एक्शन होगा ऑटोमेटिकली जो भी फाइल आपको रिसीव हो रही है Telegram के मैसेज से, वही सेम फाइल Google Drive में जाके अपलोड हो जाना। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं Telegram और Google Drive को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो चलिए बनाते हैं कैसा automation Telegram और Google Drive के बीच में कि जैसे Telegram के चैनल पे कोई नई फाइल आपको रिसीव होगी तो ऑटोमेटिकली वो सेम फाइल जाके अपलोड हो जाएगी आपकी Google Drive पे। एग्जाम्पल के इससे समझते हैं हम। देखिए ये है मेरा Telegram का चैनल जिसका नाम है Pabbly टीम, और यहाँ पे मैंने एक मैसेज टाइप करके रखा है। जैसे ये इमेज यहाँ पे मैं सेंड करूंगा अपने Telegram के चैनल पे, ऑटोमेटिकली ये सेम इमेज जाके अपलोड हो जाएगी Google Drive में। तो चलते हैं हमारी Google Drive पे और देखिए सेम फाइल यहाँ पे ऑटोमेटिकली आके हो चुकी है अपलोड। जो मैंने फाइल शेयर करी थी अपने Telegram के चैनल पे, वही सेम फाइल अपने आप मेरी Google Drive पे अपलोड हो चुकी है। अब ये मैंने कैसे किया, कैसे मैंने Google Drive और Telegram को कनेक्ट किया कि जैसे Telegram के चैनल पे कोई नई फाइल मैंने यहाँ पे शेयर करी तो ऑटोमेटिकली वो सेम फाइल Google Drive में अपलोड हो गई। तो ये मैंने किया है Pabbly Connect की मदद से Google Drive और Telegram के बीच में कनेक्शन बना के। तो चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग software है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट integrate कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसे automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मिनट एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे। और जैसे आप क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं upload Telegram file in Google Drive automatically. आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है when this happens, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है do this, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए आपको जानना होगा कि आज हम क्या करना चाहते हैं, आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है। तो देखिए आज का हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी Telegram की चैनल पे, जैसे कि ये मेरा एक चैनल जिसका नाम है Pabbly टीम, इस पर जैसे कोई नई मीडिया फाइल मेरे को रिसीव होती है तो मैं चाहता हूं कि ऑटोमेटिकली वो सेम फाइल मेरे Google Drive पर जाके अपलोड हो जाए, ताकि मैं अपनी सारी Telegram फाइल्स का बैकअप रख सकूं और अपने डेटा को अच्छे से एनालाइज भी कर पाऊं। अब देखिए इसमें जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी Telegram. आप इसकी जगह पे कोई और भी यूज केस का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तो मैं सिर्फ आपको एक एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, टेस्ट के लिए बता रहा हूँ कि मैंने यहाँ पे एक टीम बना के रखी है, पेबली टीम, और इस टीम पे जैसे कोई नई फाइल मैं शेयर करता हूँ तो मैं चाहता हूँ Google Drive पे सेम फाइल अपलोड हो जाए। अब ये एक लाइव एग्जांपल नहीं है, एक टेस्ट के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी Telegram. Telegram पे जैसे कोई नया मैसेज आपको रिसीव होगा, कोई नई फाइल आपको रिसीव होगी, तो एक्शन एप्लीकेशन मतलब Google Drive पे सेम फाइल जाके हो जाएगी अपलोड। तो चलते हैं हम वापस Pabbly Connect पे, चूज करते हैं हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन जिसका नाम है Telegram. यहाँ से मैंने चूज करी अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन Telegram और ट्रिगर इवेंट हमारा होगा सेट वेबहुक। इसका मतलब हम Telegram को कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से वेबहुक की मदद से। अब जैसे Telegram पे आप कोई नया मैसेज शेयर करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा और एक्शन एप्लीकेशन मतलब Google Drive पे सेम फाइल जाके हो जाएगी अपलोड। तो एक्शन एप्लीकेशन हमारी होगी Google Drive और एक्शन इवेंट हमारा होगा अपलोड अ फाइल। अब देखिए Google Drive और Telegram दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो सबसे पहले Telegram का अकाउंट हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे। ऐड न्यू कनेक्शन पे क्लिक करते ही हमसे यहाँ पे पूछ रहा है टोकन। अब ये टोकन हमको कहाँ से मिलेगा, इसके लिए हमको फॉलो करने हैं ये सारे इंस्ट्रक्शंस। मतलब हमको जाना है Telegram के अकाउंट पे और एक नया बॉट वहाँ पे हमको करना है जनरेट। तो चलते हैं हम Telegram के अकाउंट पे। इसके बाद आपको सर्च बार में सर्च करना है बॉट फादर, और बॉट फादर की मदद से हम एक नया बॉट यहाँ पे बनाएंगे जिसकी मदद से जो भी Telegram के चैनल पर मैसेज भेज रहे हैं वो Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो यहाँ पे आपको टाइप करना है स्लैश न्यू बॉट और इसके बाद आपको इस बॉट को देना है एक नेम। तो मान लीजिए मैं इसको नाम देता हूं Google Drive टेस्ट 810। इस बॉट को मैंने दिया एक नेम। इसके बाद हमको इस बॉट को एक यूजर नेम प्रोवाइड करना है। तो यूजर नेम प्रोवाइड करने के लिए आप याद रखिएगा जो भी यूजर नेम आप प्रोवाइड करेंगे उसके आखिरी में आपको अंडरस्कोर बॉट जरूर लगाना है, तभी वो यूजर नेम एक्सेप्ट हो पाएगा। तो मैं यही नेम कॉपी करके इसके आखिरी में लगा दूंगा अंडरस्कोर बॉट और फिर हम देखते हैं क्या हमारा यूजर नेम यहाँ पे एक्सेप्ट होगा या नहीं। और देखिए हमारा यूजर नेम यहाँ पे एक्सेप्ट हो चुका है। इसका मतलब Google Drive टेस्ट 810 के नाम से एक नया बॉट हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिया है। और देखिए ये है हमारा टोकन। ये सेम टोकन आपको करना है कॉपी, जाना है Pabbly Connect पे, यहाँ पे इसको करना है पेस्ट, और जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे आपका Telegram का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा अकाउंट यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है Telegram का। अब जैसे आप save and send test request के बटन पे क्लिक करेंगे तो जो बॉट की मदद से जो भी रिस्पॉन्स आप कैप्चर करना चाहते हैं वो Pabbly Connect अपने पास यहाँ पे कैप्चर कर लेगा। पर save and send test request के बटन पे क्लिक करने से पहले हमको वापस जाना है Telegram के अकाउंट पे और जो बॉट अभी हमने क्रिएट किया था इसको हमको एक्टिवेट भी करना है और उस ग्रुप में ऐड भी करना है जिसका रिस्पॉन्स हम कैप्चर करना चाहते हैं Pabbly Connect के पास। तो देखिए ये है हमारा बॉट।
इस पर मैं करूंगा क्लिक और सबसे पहले इस बॉट को मैं यहाँ पे करूंगा एक्टिवेट। तो क्लिक करना आपको स्टार्ट पे और देखिए Google Drive टेस्ट 810 जो हमारा बॉट है वो एक्टिवेट यहाँ पे हो चुका है। अब ये जो बॉट अभी हमने एक्टिवेट किया है, यही सेम बॉट को हमें अपने ग्रुप में ऐड करना है, उसी ग्रुप में जहां पे कोई नई मीडिया फाइल आए तो मैं Google Drive पे अपलोड करना चाहता हूं। तो देखिए क्या है, ये जो बॉट है Google Drive टेस्ट 810, इस बॉट को मैं ऐड करूंगा अपने ग्रुप में जिसका नाम है पेबली टीम। तो मैं क्लिक करूंगा अपनी टीम पे और यहाँ पे क्लिक करूंगा ऐड बटन पे और इस बॉट को जो अभी हमने जनरेट किया है ऐड कर दूंगा इस ग्रुप में। तो देखिए ये बॉट Google Drive टेस्ट 810 इसको मैंने ऐड कर दिया अपने ग्रुप में जिसका नाम है पेबली टीम। अब हमको क्या करना है, हमको एक स्टेप और फॉलो करनी है, हमको हमारा फोन लेना है, स्मार्टफोन, और Google Drive टेस्ट 810 जो बॉट अभी हमने क्रिएट किया और ऐड किया अपने ग्रुप में, इस बॉट को एडमिन भी बनाना है इसी ग्रुप का। अब क्या होगा, जब भी आप कोई नया मैसेज शेयर करेंगे इस पर्टिकुलर चैनल पे अपने टीम मेंबर्स के साथ, तो ऑटोमेटिकली वो मैसेज, उसकी डिटेल्स Pabbly Connect है अपने पास कैप्चर कर लेगा। इसलिए आपको इस बॉट को इस ग्रुप का एडमिन भी बनाना है। तो देखिए मैं अपने फोन से इस बॉट को अपने ग्रुप का एडमिन बना देता हूं और देखिए ये स्टेप भी मैंने सक्सेसफुली फॉलो कर लिया है। Google Drive टेस्ट 810 अब इस ग्रुप के एडमिन हो चुके हैं। अब हम जाएंगे Pabbly Connect पे, क्लिक करेंगे सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट की बटन पे और अब आप अपने ग्रुप पे जैसे कोई नया मैसेज यहाँ पे शेयर करेंगे इस पर्टिकुलर चैनल पे, तो ऑटोमेटिकली वो मैसेज की डिटेल्स Pabbly Connect है अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो देखिए मान लीजिए एक नई इमेज मैं यहाँ पे अपलोड करता हूं अपने Telegram के ग्रुप पे। तो देखिए एक नई इमेज मैं यहाँ पे अपलोड करने जा रहा हूं अपने Telegram के चैनल पे जिसका नाम है चंद्रयान, और ये है हमारी इमेज। आप देख सकते हैं अभी अपलोड हो रही है इमेज और देखिए ये है हमारी इमेज। अब जैसे ये इमेज मैंने यहाँ पे पोस्ट करी अपने Telegram के चैनल पे, ऑटोमेटिकली उस बॉट की मदद से जो भी मैसेज हमने यहाँ पे शेयर किया अपने Telegram के चैनल पे, इसकी डिटेल्स Pabbly Connect ने अपने पास कैप्चर कर ली होगी। तो चलते हैं हम Pabbly Connect पे और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है और देखिए यही मैसेज मैंने शेयर किया था चंद्रयान, ये था हमारा मैसेज और ये था हमारी इमेज का लिंक। आप देख सकते हैं दोनों एक ही में आ चुके हैं। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने Telegram के अकाउंट को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब जैसे Telegram के चैनल पे आप कोई नया मैसेज शेयर करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। अब ये फाइल अपलोड करने से पहले सबसे पहले हमको जो फाइल है इसको स्प्लिट करना पड़ेगा, क्योंकि जो टेक्स्ट है वो हमको अलग करना है और जो फाइल का यूआरएल है वो हमको अलग करना है। तो यहाँ पे हम यूज करेंगे Pabbly का एक फीचर Telegram और Google Drive के बीच में। तो क्लिक करेंगे हम इस प्लस बटन पे, एक एक्शन स्टेप और यहाँ पे हम ऐड करेंगे जिसको हम कहते हैं Pabbly का एक फीचर टेक्स्ट फॉर्मेटर। चूज करूंगा मैं टेक्स्ट फॉर्मेटर और एक्शन इवेंट हमारा होगा स्प्लिट टेक्स्ट, क्योंकि हम दोनों को स्प्लिट करना चाहते हैं तो क्लिक करेंगे हम कनेक्ट पे। अब क्योंकि ये Pabbly का इनबिल्ट फीचर है तो ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। अब जैसे ये कनेक्ट होता है तो सबसे पहले हमको फिल करना है टेक्स्ट टू स्प्लिट। जिस टेक्स्ट को हम स्प्लिट करना चाहते हैं वो हमको यहाँ पे करना है फिल, और इसको हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से।
मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है ट्रिगर एप्लीकेशन से, इसी रिस्पॉन्स का यूज हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए इस टेक्स्ट को हमें करना है स्प्लिट। अब देखिए मैं कैसे यूज करूंगा मैपिंग का, क्लिक करूंगा इस ब्लैंक फील्ड पे, Telegram जो कि हमारी प्रीवियस स्टेप थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी, इसके ड्रॉप डाउन पे मैं करूंगा क्लिक और ये था हमारा मैसेज टेक्स्ट, इसको मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप। अब मेरे को कहाँ से स्प्लिट करना है, मेरे को स्पेस के बाद का पार्ट अलग चाहिए और स्पेस के पहले का पार्ट अलग चाहिए। तो सेपरेटर हमारा रहेगा स्पेस, इसको मैं करूंगा कॉपी, यहाँ पे करूंगा इसको पेस्ट और सेगमेंट इंडेक्स पे रखूंगा ऑल, क्योंकि मेरे को पूरा डेटा चाहिए, मतलब जो टेक्स्ट मैसेज है वो भी चाहिए और जो फाइल का यूआरएल है वो भी मेरे को यहाँ पे चाहिए। तो मैं क्लिक करूंगा save and send test request की बटन पे और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। रिजल्ट जीरो में दिखा रहा है चंद्रयान जो कि हमारा टेक्स्ट मैसेज था, और रिजल्ट वन पे हमको बता रहा है यूआरएल जो हमारी फाइल का यूआरएल था। इसका मतलब जो टेक्स्ट पैरामीटर है वो सही से काम कर रहा है। अब हमको क्या करना है, हमको एक और एक्शन स्टेप यहाँ पे ऐड करनी है और उसमें हम यूज करेंगे फिल्टर का। अब देखिए आप एग्जाम्पल के लिए मानिए कि जब भी Telegram पे कोई नया मैसेज आपको रिसीव होगा, कोई नई मीडिया फाइल आपको रिसीव होगी, तो क्या आप चाहते हैं कि Google Drive पे ऑटोमेटिकली एक नई फाइल अपलोड हो, या आप चाहते हैं कि जब कोई अटैचमेंट आपको रिसीव हो, जब कोई इंपॉर्टेंट फाइल आपको रिसीव हो, तभी Google Drive पे एक नई फाइल अपलोड हो? क्योंकि जब भी Telegram पे कोई नया मैसेज आपको रिसीव होगा, हमारा automation ऑटोमेटिकली वर्क करने लग जाएगा। इसलिए यहाँ पे हम यूज करेंगे Pabbly के एक और फीचर का जिसको हम कहते हैं फिल्टर। तो क्लिक करूंगा मैं इस प्लस बटन पे और Telegram और Google Drive दोनों के बीच में एक और एक्शन स्टेप यहाँ पे मैं ऐड करूंगा जिसको हम कहते हैं फिल्टर। यहाँ पे मैं टाइप करूंगा फिल्टर और एक्शन इवेंट हमारा होगा फिल्टर वैल्यूज। क्लिक करूंगा मैं कनेक्ट पे। अब मैं चाहता हूं कि जब भी कोई एचटीटीपी वाली फाइल, मतलब कोई मीडिया अटैचमेंट आपको रिसीव हो Telegram पे, तभी Google Drive पे एक नई फाइल जाके अपलोड हो। इसलिए मैंने फिल्टर का यूज यहाँ पे किया है। सिलेक्ट लेवल में हम चूज करेंगे Telegram बॉट और जाएंगे मैसेज टेक्स्ट पे। अब देखिए जब तक मैसेज टेक्स्ट में एचटीटीपी नहीं आएगा तब तक मैं नहीं चाहता मेरा वर्कफ्लो ट्रिगर हो। अगर एचटीटीपी आ रहा है, मतलब कोई नई फाइल आ रही है, तभी मैं चाहता हूं मेरा वर्कफ्लो ट्रिगर हो और Google Drive पे एक नई फाइल जाके अपलोड हो। तो फिल्टर टाइप हम रखेंगे कंटेन्स और वैल्यू में हम यहाँ पे टाइप कर देंगे H T T P S colon और फॉरवर्ड स्लैश। जब तक ये कंडीशन मैट नहीं होती तब तक मैं नहीं चाहता मेरा वर्कफ्लो ट्रिगर हो। अब देखिए मैंने save and send test request के बटन पे क्लिक किया है, कंडीशन हमको यहाँ पे बता रहा है ट्रू, क्योंकि जो मैसेज अभी हमको रिसीव हुआ था Telegram पे चंद्रयान वाला, इस पे एचटीटीपी था। अब ये फाइल ऑटोमेटिकली Google Drive पे अपलोड हो जाएगी। अगर Telegram के इस चैनल पे कोई मैसेज हमको रिसीव होगा और उसमें एचटीटीपी नहीं होगा, मतलब कोई इमेज नहीं होगी, तो हमारा automation काम नहीं करेगा। इसलिए मैंने यहाँ पे यूज किया है Pabbly के एक और फीचर का जिसको हम कहते हैं फिल्टर। अब हम जाएंगे Google Drive पे, अब सेम फाइल हम अपलोड कर देंगे Google Drive पे। तो जो गूगल का अकाउंट है वो मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। जाना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे, क्लिक करना है साइन इन विद गूगल, फिर आपको चूज करना अपना अकाउंट जहां पे आप फाइल अपलोड करना चाहते हैं। इसके बाद आपको एक्सेस प्रोवाइड करनी है Google Drive को Pabbly Connect से कनेक्ट करने के लिए। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। अब वापस हम यूज करेंगे यहाँ पे मैपिंग का, जो हमारी फाइल का यूआरएल था उसको हम कर देंगे मैप। तो क्लिक करेंगे हम इस ब्लैंक फील्ड पे, टेक्स्ट फॉर्मेटर की मदद से जो यूआरएल और जो मैसेज टेक्स्ट था उसको हमने किया था स्प्लिट, तो इसके ड्रॉप डाउन पे हम करेंगे क्लिक और ये था हमारी फाइल का यूआरएल, इसको मैंने यहाँ पे कर दिया मैप। फिर आती है फोल्डर आईडी। अब जिस पर्टिकुलर फोल्डर में Google Drive पर आप अपलोड करना चाहते हैं फाइल, उसकी जो फोल्डर आईडी है वो हमको यहाँ पे करनी है फिल। तो जाएंगे हम Google Drive पे और देखिए ये है मेरा फोल्डर जिसका नाम है Telegram files. यूआरएल ऊपर आप देख रहे होंगे, इसमें से ये वाला जो पार्ट है ये होता है हमारा फोल्डर आईडी। फोल्डर के बाद स्लैश वाला जो पार्ट है उसके बाद का जो पूरा पार्ट होता है वो हमारी फोल्डर आईडी होती है। इसको मैं करूंगा कॉपी, जाऊंगा Pabbly Connect पे, यहाँ पे इसको मैं करूंगा पेस्ट। फिर आता हमारी फाइल का नेम, तो वापस यूज करेंगे मैपिंग का, जाएंगे टेक्स्ट फॉर्मेटर पे और चंद्रयान ये था हमारी फाइल का नेम। अब इसको भी मैंने यहाँ पे कर दिया है मैप। अब देखिए जैसे मैं save and send test request की बटन पे क्लिक करूंगा, ऑटोमेटिकली सेम फाइल जाके अपलोड हो जाएगी Google Drive पे। पर उससे पहले आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि ये मैपिंग का मतलब क्या होता है और इसका यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया। तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि जब भी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा हम यहाँ पे मैप करते हैं ये डेटा ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाता है चेंज। इसका मतलब जब भी Telegram के चैनल पे कोई नया मैसेज आपको रिसीव होगा फाइल के साथ तो ऑटोमेटिकली वो जो फाइल का नेम है वो अपडेट हो जाएगा, जो फाइल का लिंक है वो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा और सेम फाइल Google Drive पे अपने आप जाके हो जाएगी अपलोड। इसलिए मैंने यहाँ पे टेक्स्ट फॉर्मेटर में भी मैपिंग का यूज किया था क्योंकि जो मैसेज हमको स्प्लिट करना था वो ऑटोमेटिकली इस तरीके से स्प्लिट हो जाएगा क्योंकि मैंने यहाँ पे यूज किया है मैपिंग का। अगर हम यहाँ पे डेटा मैनुअली टाइप कर देते तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक या परमानेंट और फिर ये डेटा कभी चेंज नहीं होता, जैसे कि ये फोल्डर आईडी। अब जब भी आपको कोई नई फाइल अपलोड करनी होगी Google Drive पे तो ऑटोमेटिकली इसी पर्टिकुलर फोल्डर में फाइल जाके अपलोड होगी क्योंकि फोल्डर आईडी मैंने यहाँ पे टाइप करी है मैनुअली। अब क्योंकि मैपिंग का यूज हम इसलिए करते हैं क्योंकि जो पूरा automation है केवल हमको एक बार बनाना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस Pabbly Connect ऑटोमेटिकली कर लेगा, इसलिए मैपिंग करना होती जरूरी प्रोसेस। अब हम सिंपली क्लिक करेंगे save and send test request के बटन पे और आप देखेंगे सेम फाइल जाके अपलोड हो जाएगी Google Drive पे। और देखिए सेम फाइल यहाँ पे आके अपलोड हो चुकी है चंद्रयान के नाम से। आप देख सकते हैं जैसे मैं इस फाइल को ओपन करूंगा यही सेम फाइल मैंने शेयर करी थी Telegram पे अपने टीम मेंबर्स के साथ और ऑटोमेटिकली वो सेम फाइल मेरी Google Drive पे आके अपलोड हो चुकी है। इसका मतलब जो automation हमने बनाया है Pabbly Connect पे वो सही से काम कर रहा है। सिंपली फोर स्टेप में हमने पूरा automation बना दिया है जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। अब जैसे Telegram के चैनल पे कोई नया मैसेज आपको रिसीव होगा और उस पर कोई फाइल आपको रिसीव होगी तो ऑटोमेटिकली वो सेम फाइल Google Drive पे जाके अपलोड हो जाएगी। और यहाँ पे हमने यूज किया था Pabbly के दो फीचर जिसको हम कहते हैं टेक्स्ट फॉर्मेटर, जिसकी मदद से हमने जो मैसेज है उसको स्प्लिट किया था दो पार्ट में, और फिल्टर की मदद से हमने अपने वर्कफ्लो को कुछ इस तरीके से रन करवाया कि जब भी कोई नई फाइल आएगी, इमेज वाली कोई मीडिया फाइल आएगी एचटीटीपी के साथ, तभी वो सेम फाइल Google Drive में जाके अपलोड होगी। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज करना चाहते हैं तो उसका लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.